Hare Krishna Darkz and desserts में आप सबका स्वागत है। सिर्फ तीन इंग्रेडिएंट से बनाए मुंह में घुल जाने वाली chocolate की ये मिठाई एक बार बनाएंगे ना तो सब लोग कहेंगे वापस बनाओ वापस बनाओ। मैं खुद कितने बार ये chocolate बना चुकी हूँ। एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बाजू में जो बेल आइकन है ना उसे भी ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो बढ़ते हैं वीडियो के तरफ। इस रेसिपी में मैंने सिर्फ तीन ingredients का यूज़ किया है। तीन इंग्रेडिएंट से आप मुंह में घुल जाने वाली मिठाई बनाएंगे। सबसे पहला इंग्रेडिएंट है मेल्टेड कंपाउंड। यहाँ मैंने डार्क कंपाउंड का इस्तेमाल किया है। आपको चाहिए तो आप वाइट कंपाउंड भी यूज़ कर सकते हैं या मिल्क कंपाउंड भी यूज़ कर सकते हैं। कंपाउंड जब हल्का सा गर्म हो तब उसमें एक टीस्पून के करीब बटर डालिए। ये रेगुलर बटर है, पर बटर रूम टेम्परेचर में होना चाहिए। इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसके अंदर जाएगा तीसरा मेन इंग्रेडिएंट जो है कंडेंस मिल्क। मैंने यहाँ पे एक चौथाई कप के करीब कंडेंस मिल्क यूज़ किया है और मेल्टेड कंपाउंड 200 ग्राम है। इन तीनों ingredients को अच्छे से मिक्स कीजिए। जब आप मिक्स करेंगे ना तो थोड़ा सा थिकी का टेक्सचर हो जाता है। मिल्क में डालने के बाद एकदम थोड़ा ग्रेनी टाइप हो जाता है। यही होता है करेक्ट टेक्सचर। अब इसके अंदर मैं एक चौथा इंग्रेडिएंट डाल रही हूँ जो कम्प्लीटली ऑप्शनल है। हाँ, मुझे coffee फ्लेवर बहुत पसंद है इसलिए मैंने इसके अंदर coffee पाउडर डाला है। ऑप्शनल है, आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो सिर्फ ये तीन ingredients यूज़ करके भी बहुत ही अच्छी मिठाई बनती है। अब ये सारे ingredients को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे एक लाइन टिन में ट्रांसफ़र करेंगे। मैंने यहाँ पे टिन यूज़ किया है, आप प्लेट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन प्लेट को ज़रा बटर से हल्का सा ग्रीस कर दीजिए। ट्रांसफ़र करने के बाद मिक्सचर को अच्छे से टिन में स्प्रेड कर दीजिए। स्पैचुला के मदद से अच्छे से स्प्रेड कीजिए। स्प्रेड करने के बाद आपको अगर ड्राई फ्रूट्स डालना है तो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे बादाम के टुकड़े को इस्तेमाल किया है। आपको चाहिए तो आप चोको चिप्स डाल सकते हो या फिर ऐसे ही रख दीजिए, बहुत टेस्टी लगता है।
वाइट कंपाउंड से आप जब ये बनाएंगे ना तो उसमें चोको चिप्स डालिए, chocolate फ्लेवर वाला, हाँ, डार्क वाला, तो बहुत अच्छा लगता है। अब देखिए मैंने इसको बादाम के टुकड़ों से गार्निश किया है। ऑप्शनल है, बस एक क्रंच के लिए मैंने ऐड किया है, अदरवाइज़ ये ऐसे भी बहुत यमी लगता है। उसके बाद आप दो ऑप्शन है, या तो इसे ऐसे ही रूम टेम्परेचर में रख दीजिए या फ्रिज में रखिए एक 10-15 मिनट सेट करने के लिए। मैंने इसे रूम टेम्परेचर में ही छोड़ दिया था, आराम से एक घंटा रख दिया था, तो एक ग्रेनी टेक्सचर आता है। फ्रिज में रखेंगे तो जल्दी सेट तो हो जाता है, लेकिन थोड़ा सा हार्ड टाइप, ठंडा टाइप लगता है। बाहर ही रख के देखिए, एकदम मुंह के अंदर घुल जाएगा आपका ये स्वीट। उसके बाद अभी मैंने एक घंटे के बाद इसे मैंने छुरी से काटा है। थोड़ा रफ़ कटिंग हो जाता है, लेकिन आप स्पून से भी इजीली खा सकते हैं क्योंकि बहुत सॉफ्ट रहता है और मुंह के अंदर ये कम्प्लीटली मेल्ट हो जाता है। coffee फ्लेवर ज़रूर ट्राई करना। मुझे और मेरे फैमिली को तो ये फ्लेवर इतना पसंद है ना, हम लोग अक्सर बनाते रहते हैं। मेरे जैसे और कितने coffee लवर्स है ये कमेंट ज़रूर कीजिए, सबके कमेंट का वेट करूँगी। आप सबको ये रेसिपी कैसी लगी है ये भी ज़रूर बताना। हाँ, मुझे कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, बाजू में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आए। मेरे चैनल पे बने रहने के लिए thank you very much. तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए hare Krishna.